है फ्रेंड वेलकम तो कोपर्फेक्शनायर्स, पॉपेक्शनायर्स में आपका स्वागत है और यहां पर हम लोग जो है करेंट आफेर्स बिहार स्पेशल करेंट अफेर्स के साथ आपके सामने उपलप्त हैं सबसे पहला सेक्षिन हम देखेंगे विस टॉक्स अबाट परसने न्यूस सेवन पीपल फॉम बिहार इंक्लूडिंग एसी वर्मा ओनर्ड विद पदमश्री ओवर्ड फॉर्ड फॉर्ड यहां पर सेवन पीपल जो हैं उनको पदमश्री ओवर्ड 2020 के लिए सेलेक्ट किया ग लुए विकी साथ ऐन vara जि shaking गयुए उन्हीं मिला है विमलकुमार जैन पोर सोशेल वर्क मिश्वाह जैन चांते र वाइंटψव ऑन खॉर्ड पर सब्सॉश बहर्ड जी ऐवर्ड पोर सब्सूशं पीपल और लिस पर स्वाइने पूछा जा सकता है जिसमें इनका नाम और इनका लिस्ट में उनका जो है किस फील्ड में उनको मिला ये भी पूछा जा सकता है या फिर एक सेंपल पूशन हो सकता है कि इन में से किन्हें ये आवार्ड मिला है आपको ये लिस्ट याद रखना है Secondly, Soma Roy who was awarded the Rajya Purushkar सोमा राई को राज्य पुरुस्कार मिला ये लाइन आपको याद रखना है सीगोड़ी राज्य पुरुस्कार 2015-16 for Manjusa Painting a painting in which snakes and geometrical shapes are used so ये एक पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है third point सिद्धान सारंग एन 18 year old to receive dina award सिद्धान सारंग को dina award मिल रहा है क्यों मिल रहा है ये आपको देखना है तो it is for his contribution and voluntary and selfless work to society so social work के लिए सिद्धान सारंग को dina award मिल रहा है सादाब एहमद मोजी a journalist hails from Bihar won the रामनात गोईं का excellence in journalism award again ये point जो है आपको याद रखना है किनहें मिल रहा है किनहें मिल रहा है रामनात गोईं का excellence award मिल रहा है स्रदाब एहमद मोजी को किस के लिए ये award मिलता है journalism के लिए ये award मिलता है the award is given for both print journalism as well as broadcast journalism next we'll come to fifth number point which talks about NIT पतना final year students Abhas Rai secured AIR 1 in gate all India rank 1 जो है आभास राय को मिला है ये आपको याद रखना है then we have a section which talks about Vidyapati कभी the Mathaly Poet also called the Cuckoo of Mathaly Vidyapati कभी 1352 to 1448 ये ये पीरिए important है कई बार exams में पीरिए पूछ लिए जाते हैं he belongs to a period of two mighty king this again is a very important point दो दो जो king है उनके period को ये बिलॉंग करते हैं पहला king का नाम है king Shivshing और दूसरा है king Kirti Singh so king Shivshing और king Kirti Singh के period को ये बिलॉंग करते हैं this could be a potential question now he was born in Bisafi village in Madhubani district of Mithla region of Vihar he is also known as the Mathali Kavikokil he used to write in distinct language of Mathali Prakrta and Sanskrit प्रवर्थे हैं त्रहते हैं यह बिलॉंग में ये लिपे थैकε्स दाधा करते हैं पहलाए सोंगी जन कल देशागा takiej को दोकॉ期 यह हे रिप्टी ingred river पे जो है काम करा है और सो वो जो बेसिक सब्जेक्स होता है उसके साथ साथ वो जो है कुछ जो वैरीट सब्जेक्स हो गया हिस्ट्री हो गया जोगरफी हो गया इस पे भी किताबे लिखते थे और कुछ किताबे जैसे भू परिक्रमा जो की है लोकल जोगरफी के लिए काफी जो है उनकी किताब है लिकना वली जो है वह उनका जो है राइटिंग स्किल के उपर किताब है यह सारी किताब है बहुत जो वैरी टॉपिक्स पर उन्होंने किताब लिखा है वह आपको जैसे किर्थी पताका किर्थी लता है यह सारे बुक्स का नाम आपको यहां पे देख लेना है और इनकी जो शैली थी वह और बंगाली इसको भी काफी एफेक्ट करती थी it is said that he has a heavenly connection with God so again, इन से related बहुत सारे जो है जो बाते प्रचलित हैं so वो भी यहां पर लिखा हुआ है विद्यापति कभी have 16 titles since he was very popular in his region अपने region में, मितला region में काफी popular थे इसलिए इन को अलग अलग जगह से सम्मान मिला था so he had been given 16 titles including नवकवी, हेलन then कवी रजन कवी रजन then अभिनव जैदेव, कवी शेख तो यह बेसिक इनको बहुत सारे इस तरह के titles मिले थे he spent most of his life in exile during his second exile period he died in जनकपुर, नेपाल so जनकपुर, नेपाल में next Sanuj Rai from Bihar becomes first करोडपति of KBC season 11 KBC season 11 भी कुछ दन पहले आया था और उनके first करोडपति Sanuj Rai हैं जो की Bihar से बिलॉंग करते हैं so यह point आपको याद रखना है then lieutenant Shivangi from Muzaffarpur becomes first woman pilot of Indian Navy now again as I have said many times in my class also की जो BPS examination है, इनको superlative से गजब सप्यार है, इनको कोई भी चीज longest, highest इस तरह के questions कई बार आते हैं and especially गर question related to woman है तो वो और भी जादा potential question हो सकता है so that's why यह वाला topic यह वाला जो point आपको एकदम दिमाग में रखना है कि Lieutenant Shivangi from Muzaffarpur कहां से है, Muzaffarpur से है first woman pilot of Indian Navy यह बने है, Shivani from Shivangi from Muzaffarpur Bihar added the name in history by becoming first Indian woman pilot to join Indian Navy then next point Sam Salam sets new recording in Mishrilaal Memorial Winter Swimming competition, so Mishrilaal Memorial Winter Swimming competition हुआ था, जिसमें Sam Salam ने record कायम किया था Patna Law College Ghat witnessed a new record in state level Open Ganga River Championship organized on 8th December 2019 the record was set up by Mohamad Sam Salam Sheikh who is a para-gilpic person and a para-swimmer from India so इन्होंने जो है यह इसमें एक record कायम किया and what was that record so it was completing 2 km swimming in a record time record timing में 2 km के swimming नोने करी next point Patna University student become first Indian solo climber to reach Mount Akanka Goa so Patna University की student ने Mount Akanka Goa को solo climber मतलब वो अकेले climb करकर के उन्होंने इसको measure करा so the doubter of Bihar has reached the highest peak of South America on 13th January 2020 after hosting Triathlon Africa highest peak on 31st March 2019 2019 इससे पहरे 31st March 2019 को इन्होंने आफरिका के highest peak को जो है वो scale करा था और इस बार South America के highest peak को इन्होंने scale करा क्या नामे इनका Mithali Prasad was born in Nalanda district कहां से belong करती है Nalanda district से and graduated from Patna College University so again Mithali dream of dream to reach the highest peak made her closer to her destination from 2019 where she made up to the highest peak of Africa that is Kilimanjaro so यहां से आपको यह भी पता चलता है कि Africa का highest peak क्या है Kilimanjaro So I hope आप लोग चुकि examination preparation में जो geography से related facts हैं उसका जरूर ध्यान रखेंगे तो यह एक fact यहां पर भी आप आप कर सकते हैं and have a recent achievement of reaching South America highest peak that is Mount Akanka Goa then Bihar doubter Bina Devi famous as Mushroom Mahila was awarded Nari Shakti Award So किने Nari Shakti Award मिला है यह question एक potential format में पुछा जा सकता है Bina Devi को मिला है जिने मश्रूम महला भी कहा जाता है Bihar doubter Bina Devi brought prestige to a state by becoming one of the seven female to handle PM Narendra Modi social media account so then question to our point number 12 Rajendra Prasad the first president of India Rajendra Prasad was a prominent personality who greatly contributed to her national freedom struggle born in Jardain Sivan district of Bihar on December 3, 1884 now again these 2-3 points यहां से निकाले जा सकते है पहले he was the first president of India I hope everyone knows this so यह आप लोगों को पता है कहां पे इननका जन्म हुआ था he was born in Jardai in Sivan district of यह कई बार district पूछे जा सकते हैं किस district में इनका जन्म हुआ था तो Sivan district of Bihar and date क्या है on December 3, 1884 he was influential reader during the Indian freedom struggle so कुछ फाक्स से रेलेट he is the only president to serve 2 full term so सिर्फ अकेले असे president है जो कि 2 complete term इनने जो है serve करा था he was elected unanimously in 1952 as a president of India he was re-elected in 1957 and remains the only president of India to achieve this feat he served as the president of India for 12 years he was also so यहां पर 1952 में election हुआ था 1952 से फिर 1957 में election हुआ लेकिन आपको यह भी ध्यान रखना है कि 1950 में जब हमारा constitution बन गया था तो 1950 से 1952 के बीच में भी president कौन थे यही थे so you have to keep that also in mind so वो 2 साल और प्लस यहां 10 साल 12 साल टोटल जो है यह हमारे president रहें और यह भी a question पूछा गया है कि he was also appointed minister of food and agriculture in 1946 दिमाग में रखना है कि minister of food and agriculture भी इनके हातों में था so यह department भी इन्होंने lead करा था he formed Bihar student conference in 1908 again यह question पूछे जा चुके है exams में so Bihar student conference किसने फॉर्म करा था Rajendra Prashad ने फॉर्म करा था कब करा था 1908 में करा था 1908 में करा था so then next point he did his graduation and post graduation from University of Calcutta वहां से उन्होंने बढ़ाई करे थी he was also professor of English and economics so again there could be a question की who among the following were also the freedom fighter were also the professor of English and economics so question होगा answer होगा Rajendra Prashad so यह भी आप इस point को भी note कर सकते है he emerged as a popular and eminent lawyer of Bihar after completing doctorate in law from Malabar University with gold medal he started practicing law at Calcutta High Court in 1911 he joined Patna High Court after its establishment he continued his law practice in Bhaagalpur while continuing his advanced academic studies so यह भी caution हो सकता है कि कहां उन्होंने प्रैक्टिस करी Bhaagalpur में उन्होंने प्रैक्टिस करी थी यह भी आप दिमाग में रखेंगे then next point he left his law practice to join national movement along with Mahatma Gandhi and Jawaharlal Nehru so he offered his whole hearted support to Champaar and Satyagra he gave up his lucrative law practice and dedicated insult to the cause of freedom again यह question पूछा जा चुका है कि किस समय कौन से आंदोलन के समय कौन से रिवोल के समय जो है जो हमारे फर्स्ट प्रेजिडेंट है राजिनर प्रशाद उन्होंने national movement struggle को जोईन करा था तो आपको रिमाग में रखना है चंपारन Satyagra यह लेड़ प्रोग्राम्स फॉफ नौन कोपरेशन इन बिहार ही तोट दे स्टेट होलिंग पॉब्लिक मीटिंग्स और मेंकिंग हाथफेल स्पीचेश फॉर सपोर्ट आफ दी movement गांजियन फिलोसफी को भी उन्होंने प्रापगेट करा है वह ग्रेट हुमेंटरियन वह एड़ी तो है पीपर हुवर इंडिस्ट्रेश तो उनका एक नेचर था जोगी वह हल्पिंग नेचर था और इससे वह कई बार जो हैं चुकि जिस जिस राजनितिक पद पे गए उससे लोगों को पास हमेशा वह अवेलिबल रहते थे और लोगों को मदद करने की हमेशा पोशिश करते थे राजेंदर स्मित्री संग्राले कहां पे है पत्ना में है वह उनको डेडिकेट है यह भी आपको दिमाग में रखना है यह सारे जो है राजेंदर प्रशाद से रिलेटेर आपको दिमाग में रखना है यहां पर दो परस्नालेटी को हमने देखा एक विद्यपति कवी और एक राजेंदर प्रशाद दोनों के बारे में कई बार एक्षाम में पूछे जा चुके हैं इसलिए यह दो काफी इंपरेंट परस्नालिटी है यो कि आपको कवर करना है नौ विल्कम तो नेक्स सेक्शन विस टॉक्स अबट स्कीम सो गर्व्मेंट स्कूल और बिहार और गोंग इडिटल विपांका उन्यन स्कीम प्रोजेक्स सो बाका उन्यन प्रोजेक्ट से जिस से जो है ये क्या है बेसिकली बाका उन्यन एक्षिमेंट इसन ओन आफ्लाइन एडू एडू अडू एडू इडू इंटर्विए दू assessment this project has been adopted by central government flagship scheme उन्नत भारत अभियान which aims to implement it in other villages of the country so आपको ये धिमाग में रखना है basically ये क्या है कि online education program question इसमें कैसे पूछा जा सकता है कि ये जो ये following exams है भाका उन्नियन जो प्रोजेक्स है वो किसे रिलेट करता है so it's an online education project so you have to keep that in mind Neil Nirman Pariyojana to provide safe drinking water in Bihar again कई बार बहुत ही direct questions जो है हमारे इस particular section में पूछे जाते हैं तो आपको ये जो questions है उन में बहुत जादा detail में नहीं जाना है आपको क्या करना है कि केवल जानना है कि उसका relation किस से है an innovative cost effective drinking water project is underway to provide safe drinking water to the people of Bihar by the end of 2020 20 again ये period याद रखना है कई बार target date पूछ लिया जाता है कि ये scheme है इस scheme ये कब तक final finalize होगा या इसका ultimate target कब रखा गया क्या target है नील निर्मान परियोजना का इनका target है end of 2020 the name of project is नील निर्मान परियोजना which is been executed in different phase addressed by public health engineering department the scheme has been launched in Bihar UP Assam and Jharkhand under this project the contaminated water will be converted into safe drinking water जो ऐसा पानी जो गया उनको convert किया जाएगा पीने योग पानी के रूप में so you need to keep this in mind then in his next point which talks about five things you need to know about जल जीवन हर्याली अभियान अभी कुछ दिन पहले जल जीवन हर्याली अभियान निकाला गया था और यह काफी famous है काफी जो है इसके ओपर examination उसके बाद जो examination हुए है उसके ओपर यह questions आए हुए है आपको इसको दिमाग में रखना है जल जीवन हर्याली अभियान की सुर्वात हुई थी as per cm's instruction जल जीवन हर्याली अभियान would be implemented in form of mission there are five major things that you must know 5 ऐसे important points हम लोग ने collect किये जो कि आप जानना चाहिए जल जीवन हर्याली प्रोग्राम से related the state cabinet approved a huge amount of 24,524 यह जो digit है यह जो figure है यह important है कई बार examination में direct figure पूछ लिया जाता है so 24,524 करोर जो है वह government ने जल जीवन हर्याली अभियान के लिए रखा है लेकिन यह जो total amount है यह तीन सालों के लिए तीन fiscal के लिए है तो तीन जो financial year है उनमें यह total 24,524 रुपीज जो है वह divide किया जाएगा Rural Development Department Principal Security अर्विन चौधरी said that 5870 करोर would be spent on the current fiscal जो की current fiscal which was इस साल का देन रुपीज 9,874 करोर in 2020-21 and जो 8780 2021-22 चुकि यह August में यह mission शुरू हुआ था तो current fiscal की जब हम बात करेंगे तो तो वह current fiscal कब क्या होगा 2019-2020 2019-2020 में 5,870 2020-2021 में 9,874 सबसे जादा 2020-21 में यह आपको याद रखना है और जो next है वह है 2021-22 last financial year is period का इस particular mission का जो की 8780 करो इसके उपर total खर्च होगा the entire project will be completed in duration of 3 years again जल्जीवन हर्याली mission will be headed by I.S.A.F.S.A.R.A.G.S CEO so यह सारे important points which you need to keep in mind again next point which talks about text book to be digitalized soon after D.C.A.R.B.H.A.R. government school so B.H.A.R. is heading towards digitalization of all test book in government school so अभी जो lockdown period हो गया इसमें जो digital text book है यह काफी handy होते हैं और कई बार books नहीं मिलते हैं या फिर कई बार books accessible नहीं होते हैं तो अगर digitalized format textbook का हो तो students को काफी आसानी होगी और जबसे जो यह स्मार्टफोन का penetration हो गया है इसमें digital format जो है काफी handy tool भी हो सकता है पढ़ने और पढ़ाने के लिए जो है इसके लिए mission चलाया गया जिस mission का नाम है दीक्षा mission आपको यह दिमाग में रखना है ध्यान में रखना है बिहार is heading towards digitalization of all test book in government school जो भी government school के टेक्ष्बूक है उनको digitalize करने की बात हो रही है दीक्षा platform offers teacher students and parents engaging learning material relevant to prescribed school curriculum so school textbook है और उसके साथ साथ जो other materials जो की उस particular topic को cover करते हैं वह भी जो government चाहेंगे उससे अनुसार जो है वह डिजिटल format में government डालने का सौच रही है test book to be digitalized soon through दिक्षा at Bihar government school again जो है वह topic है जिसको आप एक बार देखेंगे and the last section which talks about is art and culture art and culture के बारे में कुछ important points है कुछ facts हैं जो कि आप दिमाग में रखोगे नालन्दा भवन bhootisari to represent India in United Nations नालन्दा का जो है वो United Nation में इंडिया को रिपरेसंट करने वालwyn यह काफी गर्व की बात है हम भिहारियों के लिए भवन bhootisari of Nalanda Bihar will represent Indian handicraft in United Nation for international level award given to handicraft by United Nation UNESCO Seal of Excellence this award is also known as seal award seal of excellence award को seal award भी कहते हैं Central textile ministry has taken decision to send this work to completion which will be held in the coming years hence this art will be awarded this year and the world will be exposed for insertion this art from bihar was awarded in ESCO this year in ESCO seal of excellence 2019 which इस ऑल्सो और सील आवर्ड वस गिवन तो सुजनी आर्ट अल्सो नोन है सुजनी बटेटी इस अ स्टेज ऑफ अप सक्यूरिटी तो सुजनी आए होप एवर्रीवन मस्ट वहर्ड अबाउट कि गाउं में या फिर कई बार जो शादी बया के फंक्शन में क्या होता है कि जो बच्चे बच्चों के लिए बिकाउज बच्चे गंदा ना करते हैं तो उसके लिए यह पाटिकुलर चीज से बनाई जाती है तो यह पाटिकुलर एक लोकल सौट आफ यूटिलिटेरियन जो है परस्पेक्टिव था कि जो पुराने क्लोज से उनका यूज भी हो जाएग और उन्हे जो है एक पर्टिकुलर फंक्शन में लेकिन अब धेरे धेरे यह एक पार्टिकुलर यह कला यह एक यह एक रिते जो है एक ट्रदिशन जो है एक आर्ट का फॉर्म ले लिया गया दा please go through this complete topic then again a third topic which says i am both to get new look inspired by buddhist ideology and both guys 16th institute in the country so 16th iya b important i was established in 2015 established about 2015 may and uh by 2020 it's all said to have a new look the new look have been designed by indian leading और जैसा कि बहुत ही मतलब लोग गेस कर सकते हैं कि यह थीम क्या होगा थीम विल बुद्धिस्ट आइडियोलोजी जो यह पूरा जो कैंपस है काफे घुपसूरत कैंपस है अभी भी लेकिन इसमें जो और भी चेंजिस करके बुद्धिस्ट थीम पे जो है यह पर्टिकुल बिहार सो मघी पान मघी पान जो है GI टैग में है आपको यह याद रखना है तन जर्दालू मैंगो जर्दालू मैंगोज शब बेस्ट भांग भागलपूर यह आपको याद रखना है तन चर्डडडडड़नी राइस लोग चोटी वाली पतलिवारी राइस होती है दे एक कटड़नी राइस सो शौट ग्रेंड राइस नेटिवली ग्रोन इन भागलपुर और भाका डिस्टिक और बिहार एंदें साही लीची सो यू मस्ट आप अब आप गूगल करेंगे तो दिखें कि वह एक पटिकुलर टर्बन पहने वह है पंग तो यह जो पंग तर्बन है यह तर्म जो है अकमिलन डिक्सणरी में आड़ किया गया पंग टर्बन वाइप पीपल अबिहार इं मिथ्ला अचल रिजें नाव फीचर इंपोलर माखमिल इंडिशनरी डिक्सणरी जनरली वान दूरिं फेस्टिविटी इं मिथला रिजन अव नेपल नेपल में मिथला रिजन और नेपल चुकी बहुत ही आसपास है और जो वह पे पीपल तो पीपल कॉन्टाइब वह बहुत जादा है तो वह दोनों जगह जो है यह लो सीडी बीएस आर सीडी जो की बिहार स्टेट रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट है उसमें ग्रीन बेल्ट बनाया जाए ग्रीन जब भी होता है तो डाट रेलेट्स टो इनवायरमेंट ग्रीन बेल्ट जैसे ग्रीन मॉफलर एक टर्म था एक बार एक्जाम में पुछा वह कर्प किया जागा तो ऐसा ही कुछ इनिशियेटिव जो है विल बी डेवलाफ्ट बाइ बिहार स्टेट रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट इन फोर्लेन विध एल्प स्टेट गवर्मेंट फॉरेस्ट एं क्लाइमेट डिपार्टमेंट बेल्ट विल बी बिविल इन दिगा और ब्लॉक से दिगा पटना में जो है उसको यह कवर करेगा तो बीच का एक सेक्शन है जो की एलिवेटेड रोड है तो वह एलिवेटेड रोड को छोड़के जो नीचे रोड है उसमें जो है यह कवर किया जाएगा और सर्माइज मेट्रोइट फाउंड इन जो बिहार मुजियम गेट अन्यू मेट्रोइट इन कलेक्शन फाउंड इन मदुबनी लौखई ब्लॉक अन 22 जूलाइ 2019 अकॉर्डिंट पॉब्लिस्ट इन दी हिंदू वेंड नस दे असले साथ वेंग ओवर 10 किलोग्राम और हाविं में अगनेटिक प्रोपटी तो यह मे आया था मदुबनी डिस्ट्रिक ही आपको दिमाग में रखना है ताइगर पॉपलेशन ग्रोफ अट वालमिक की नगर टाइगर रिजर्व जो है जो की अभी तक का बिहार का वनली टाइगर रिजर्व था और अभी हम तरंट पढ़ेंगे की एक और टाइगर रिजर्व अ अब लोग है पर अपको लिनांग में रखना ह्ने होन में बैहन उंटीन का रिजर्व जो क्याओ रखना है और बिहार के विखिय एंगस पते है और यह नक क्रोफ जो यहां पर भी जो टाइगर भी है वह भी काफी यंग है और मैक्सिमम टाइगर जो है यहां पर 10 से 12 टाइगर जो है वह काफी यंग है मतलब उनका जन्म बहुत ही इधर हुआ है आप यहां पर जो टिखल पार्ग तक्टा में वहां पर भी चैचई काफ धाइगर है रीड फाइग वने लिडगा जुट्वेशन रिजम टेंड यहां थर रह रही है और यहां पर निचौश्जण पने्देट फिश्ठक स्बहाइट था था Siya Bird Conservation Reserve, it is situated in Ahmedabad block of Kathihar district So Ahmedabad block in Kathihar district particular Gogabil Lake It is considered as one of the exotic tourist places in Bihar Here are some facts you must know It is known as Bird's Paradise of Bihar It is assumed that more than 90 species have been recorded from this lake So many other species, migrated bird species Caspian Sea and Siberian region They are going to this particular area So this is a stopover point That's why this particular area is very important for birds It is important for birds conservation So the poaching is happening And the hunting is happening For conservation sites This particular conservation reserve This is an important role to play The area of the lake is about 217 acres And its extent is 5 km by 1 km Which is about 143.84 acres This is a place So just a place So you will go through it In this place There are some points So please go through this particular point Again Jasne jivak was organized in Kadia Village of Bihar To celebrate organic farming There was a lot of news in the news And this is Kadia village This is a village to say Which has completely An organic farming Which has adopted This is also famous भी हुआ था तो केडिया विलेज इन जमुई इस्टिक बिहार रियलाइजिंग इस्ट डिवस्टेटिंग सेच्वेशिंग डियाइज तो चुकी जो केमिकल फर्टिलाइजर थे उससे प्रडाक्शन बढ़ नहीं रहा था और पॉल्यूशन बहुत जाधा हो रहे थे सब्सक्राइज देडिए तो गो तुट्रू दिट्राइशनल कोर्स और देन देडाप्टेट दी ओर्गानिक फार्मिंग मेथर्सों यह क्या है इस एंडिड परसंट ओर्गानिक फार्मिंग विलेज सो यह आपको याद रखना और वहीं पर जसने जीवक प्रोग्राम जो है उनिकी स्टेशन उनिक वाजिक विशकी मेथ जाता है और अगोचम आते बाते बाते entsйaking पर किस्टेशन वाही पर देड़े जाता है कुछ उसे और सवेशन होता है उसे लिजक बर्गानिक स्टेशन कहते हैं और कोस्पर खर्गानिक सब्राइब ज Bose प्रिफोर नेक्ट विंटर दा मेन रिंगिंग इंटर विली सेटरीन ऑनगा प्लास्टतिक जून बनाया गया है। कहां पर बनाया गया है दिमाग में रखना है याद रखना है बाइयार ऑल्डिंग कम्पनी लिमिटेड है। बिहार first no plastic zone का मतलब वहाँ पे plastic की किसी भी चीज़ों को आप इस्तमाल नहीं कर सकते हैं the employee had something common in them that they have steel lunch box so lunch box भी जो plastic के होते हैं वो भी आप इस्तमाल नहीं कर सकते हैं water bottle जो plastic के होते हैं वह भी इस्तमाल आप नहीं कर सकते हैं और वहां पर ग्लास या स्टील का बना हुआ जो वाटर बॉटल लंच बॉक्स वहां के इंपलाई जो है इस्तिमाल करते हैं बहुत ही अच्छी इनिशेटिव है लोगों को जागरुकता फैलाने के लिए कि प्लास्टिक का उपयोग कम किया जाए बंद किया जाए मैंने बताया था कि 2nd Northern Tiger Reserve भिहार भी जब मैंने बात करें कि ए बात करें Tiger के बारे में • Eis depositsillar already तो इसके लिए अलग प्लेस एक अलग जगह कोजने की बात हुई थी और जो डीएफ हो थे कैमूर रीजन के उन्होंने इसको 2018 में ही बताया था कि जो कैमूर एरिया है यह पोटेंशल एरिया हो सकता है और गर्मेंट ने डिसाइड किया और अब जो है कैमूर में सेकें टाइ वाला है तो इस सेंचुरी वालमी की टाइगर रिजर्व है वहां पर 31 है विचिस ऑल्मोस्टी साचुरेशन पॉइंट पॉइंट प्टिकुलर टाइगर रिजर्व लास्ट सेक्शन में हम आते हैं जो की मिसलीनियस सेक्शन है बिहार वोमन रग्बी टिंग विन सिनियर न जीता है तो ओडिशा के खिलाफ जीता है यह तीन पॉइंट्स हैं जो आपको इस पर्टिकुलर सेक्शन में याद रखने है तो सब्सक्राइगर बिहार का एक फेमस ब्रिविज है लोग पीते हैं पेट को ठंडग परदान करता है हल्दी भी होता है और इसको जो है पॉप जो है यह प्रग्राम शुरू किया गया अंदे डे अफसको पीपी सकते हैं लोग फीते भी है लोग खादे भी है तो इसी लिए जो है सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब इस प्रोग्रांड पर्व फ्रेंट्स को एक इक पोटेंशिल प्रणिं प्रीड्स के इन्होंने इसको लाउंच किया था और इसमें डिफरेंट सत्तू ड्रिंक लाया गया जिसमें तीन फ्लेवर जल जीरा स्वीट और चॉकलेट फेवर में सत्तू को डाला गया तो यह एक इनिशेटिव बहुत अच्छी इनिशेटिव है एक जो बिहार में सब्सक्राइब करते हैं इसलिए आपको याद रखनी है कितने इमाउंट का फंड जो है रेस किया था सो आपको यह भी याद रखना है कि 12 मिलियन किया था किस से किया था सिकोया इंडिया से किया था इनिशेटिव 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 को यह फांडिंग अभी मिला है नाओ बाउंस बैक बिहार वेव अवेरनेस बाउंस हैस्टाइग बाउंस बाउंस बैक बिहार कुछ दिन पहले बहुत फेमस था और बेसिकली यह कुछ जो है जो डिजिटल कॉमेंटरी जो है एक जॉइंट इनिशेटिव था जिसमें जैसे क कि डिजिटल कॉमेंटरी जो है आकाश और बिहारी नंबर वन और दिफरेंट मगदी बॉइस करके दिफरेंट ग्रूप्स थे उन्होंने यह बनाया था बेसिकली यह क्या था कि इट वाज़ टीम स्प्रेड मेसेज अक्रोस बिहार आसकिंग पीपल तो मेक शॉट अवेरन प्रजिका हो मैथली हो इन सब लैंग्वेज में बनाने की बात थी बाउंस बैक बिहार जो है इसी एक इनिशेटिव का नाम है नाओ वैग द्वैल बिहार मदेपूरा गेव इंडिया इस फोर्स्ट हाइच स्पीड लोकोमोटिव कहा जाता है कि यह सबसे हाइच सबसे जो इनिशेटिव बहुत बड़ा इनिशेटिव बहुत प्राउड मूबमेंट है क्योंकि यह पर्टिकुलर लोकोमेटिव अभी मदेपूरा में बिहार के मदेपूरा डिस्टिक में बनाया जा रहा है विंग आफ्टर सक्सेफुल लांच उफ रीसें कितना है इसका होर्सपा इंडिया इन इस नौइ दर इस बिकमिंग शिक्स्त कंट्री इंड वल्ल तो प्रडूज हाइप आइसे कंट्रीज है जो कि हाइप आइज बनाते है उसमें से एक अब इंडिया हो गया है सब्सक्राइब करेंगे जिसमें हम लोग बिहार स्पेशल करेंट अपेर्स कवर करेंगे थैंक्यू